नमस्कार, हम जब भी Casserole की बात करते हैं तब हमारे सामने आता है रोटी गर्म रखने वाला डिब्बा। Casserole कौन से भी मटेरियल का या डिज़ाइन का हो, लेकिन हमारा मुख्य उद्देश्य उसमें रोटी गर्म रखना होता है। लेकिन यह Casserole ऐसा है जिसमें हम रोटी शायद ही रख पाएंगे। यह है भी मिल्टन जैसे जाने माने कंपनी का। तो एक्चुअली क्या है देखते हैं। यह Milton pro cook stainless steel casserole है विथ ग्लास लिड। इसका मुख्य उद्देश्य बॉक्स पर लिखा है, design for healthy cooking. Perfect tight box में यह Casserole हमें मिलता है। कांच सुरक्षित रखने के लिए कवर करके दिए। वैसे यह कांच थोड़ी वजनदार है। इसी साइज के साधारण स्टील बर्तन से यह 3-4 गुना ज़्यादा वजनदार महसूस हो रहा है। फर्स्ट लुक तो क्लीन एंड नीट है, अच्छा दिखेगा अपने डाइनिंग टेबल पर। इसका ढक्कन Toughened glass से बना है। यह कांच ही है, सिर्फ थोड़ी मजबूत, तो यह थोड़ी हेवी भी है। नॉर्मल यूज से इजी ब्रेक होने की संभावना कम है। कांच से थोड़ी दूरी रखने वाला यह बड़ा नॉब ज़्यादा गर्म नहीं होगा। कांच को सुरक्षित रखने वाली स्टील की यह रिम भी अच्छी क्वालिटी की महसूस होती है। इतना तो इसका थिकनेस है कि साफ करते समय उंगलियां कटेगी नहीं। इसके कारण ढक्कन Casserole पर परफेक्टली फिट होता है। कांच को यह छिद्र है जिसे एयर वेंट बोला जाता है। बर्तन में जब ज़्यादा भाप जमा होती है तो इस वेंट से वह एक्सेस भाप निकल जाती है, जिससे प्रेशर के कारण ढक्कन उड़ने की संभावना नहीं होती। यह अपना मुख्य बर्तन है Milton pro cook casserole. बढ़िया क्वालिटी और मोटे स्टील से बना यह Casserole वजनदार है। 1.5 किलो के आसपास इसका वजन है। Casserole के ऊपर की ये एज राउंडेड और स्मूथ है, जिससे इसमें गंदगी जमा होकर ऊपर यह काला नहीं पड़ेगा। stainless steel के चौड़े और स्मूथ हैंडल मजबूती से Casserole से जुड़े हैं। हैंडल की डिज़ाइन खास है, बाहर की तरफ मुड़ी हुई। इससे गर्म पदार्थों की भाप हाथ पर आती नहीं, ग्रिप अच्छी मिलती है और हाथों पर यह छुपते भी नहीं। Casserole की ज़िंदगी भर साथ निभाएंगे यह हैंडल, ऐसा लगता है। सॉफ्ट स्मूथ मैट फिनिशिंग है इस Milton casserole की। इस पर स्क्रैचेस कम आएंगे और आएंगे तो ज़्यादा दिखेंगे नहीं। गैस के अलावा induction पर भी काम आने वाला है ये Casserole. इस Sandwich bottom के कारण यह संभव हो पाता है। ठीक और हेवी बॉटम है ये। स्टील लेयर, फिर एल्यूमिनियम लेयर और फिर स्टील लेयर, इस प्रकार से Sandwich bottom बनता है, जिसके कारण यह काफ़ी मोटा होता है। एल्यूमिनियम के कारण हीट यूनिफॉर्म स्प्रेड होती है, तो यह बर्तन नीचे जलता नहीं या अंदर से काला पड़ेगा नहीं। सिर्फ इतना है कि मिल्टन का यह Casserole कभी भी लो या मीडियम फ्लेम पर ही इस्तेमाल करना है। इसका मुख्य उद्देश्य गर्म खाना परोसने के लिए है, तो इस Casserole का इस्तेमाल खाना बनाने के लिए करने के बजाय खाना सिर्फ गर्म करके डायरेक्टली इसमें से परोसने के लिए करें तो ये पैसे वसूल होने तक काम आने वाला है। डाइनिंग टेबल की शोभा बढ़ाएगा। कुछ देर तक दाल सब्जी इसमें गर्म रह पाएगी।
मिल्टन का यह pro cook casserole 16 centimetre diameter का है। 1000 रुपये तक ये आपको मिल जाएगा। इसमें 14 सेंटीमीटर से लेके 28 सेंटीमीटर तक अलग अलग साइज उपलब्ध है। ये सभी MRP rate से डिस्काउंट रेट पर मिल जाएंगे, जिसकी लिंक वीडियो के नीचे दी गई है। चाहिए तो देख सकते हो। और ऐसे अनेक प्रोडक्ट की डिटेल जानकारी पाने के लिए अपने पैसे वसूल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। धन्यवाद।